पांकी मेदनी नगर मुखिपत इस्थित रन्ने भरी के समीप एक हुंड़ई वर्ना खार अनियंत्री फोपर पुलिया से नीचे जागिरी कार का रजिस्ट्रेशन नंबर जे एच जीरो वन ई यू पैंतालिस उन्चास है इस हादसे में कार सवार मेदनी नगर निवासी क्रिस्नकान त्यातो अमन कुमार रंजन कुमार और सागर कुमार घायल हुए है मौके पर मौजूद पर्तेक्स दर्शियों ने बताया कि तीखे मोड की वज़ा से कार अनियंत्री फोकर नाले में जागिरी इस घटना में कार के परखचे उड़ गए हलाकि कार के अंदर सवार चारो यूवकों के स्थितिक खतरे से बाहर बताई जा रही है है इस्तानीय लोगों ने दर्गटना के बाद आवाज सुनकर घटना स्थल पर पहुंचकर कार में फसे हुएक यूवकों को बाहर निकालकर इलाज के लिए मेद्मी नगर बेजा जानकारी के मुताबिक कार सवार सभी युवक मेद्मी नगर के रहने वाले हैं कार सवार युवक लोहर दग्गा से मैच खेलकर वापस लोट रहे इसी बीच तीखे मोड पर कार और नियंत्री थोकर सड़क से नीचे जागिरी अलही में रन्य भरी के समीप भी केमिकल लदायक टेंकर भी दुरगटना ग्रस्त हुई थी लगतार एक के बाद एक करके दू हाद से होने के बाद अब अस्थानिये लोगों ने पांकी रोड में तीखे मोड के समीप स्पीड ब्रेकर बनाने की मांग शुरू कर दी है क्या हुआ हाद जल गई टेंशन में है यह बच्चे का एडमिशन नहीं हो रहा है यह बच्चों के एडमिशन के लिए टेंशन में है अरे जब ग्रीन वैली इंटरनेशनल स्कूल है इधर तो आप टेंशन क्यों लेते हैं उधर जी हाँ ग्रीन वैली इंटरनेशनल स्कूल जो गड़ता है आपके बच्चों का भविश्य एक परवरी 2023 से नहीं सत्र के लिए एडमिशन प्रारम अधीक जानकारी के लिए संपर्क करें 6200910700 पर